हिटन रन को लेकर के मामला अभी सुलचता हुआ नजर नहीं आ रहा है रोज कोई ना कोई नए बयान इसको लेकर के आ रहे हैं और अभी भी ये पूरा जो मामला है चर्चा का विशय बना हुआ है आईए हमाई साथ लखनों में समय मौझूद है और हमाई सा रजिनीश मिश् जो कि उतर परदेश रोड़ वेस क्रमचारी संक के प्रवक्ता है उनसे जानते हैं कि आखिर अब उनका स्टैंड क्या है और जो नए नहीं तरीके से बयान आ रहे हैं सामने क्या सोचते हैं सर आपका बहुत स्वागत है अंजली जी मैं आपको बताओं मैं अकेला इस आंद लेजिनल करबचारी संके माम सिंग जी यह भी हमारे साथ खड़े हुए हैं हम लोग साथ साथ यह सभी करबचारियों की समस्या हैं सभी जितने भी ड्राइवर्स हैं चाहे वो कार चलाने वाला हो चाहे बस चलाने वाला हो चाहे बाई चलाने वाला हो यह सारी सभी की समस्य तरहां थी सरकार ने एक Prince herkes James YouTube सरकारल एक प्लान करता है कि कुछ मेडिया थे सब्सक्राइब है कि इससे को नक्सार नहीं होगा समॉझने को पहिमी हैं बता कि आप चले जाएएए एक बां बता को उस्तिक हैं रहे हीं और सवाठी कहले कि और देए को वो वक्त ठकर खाने के बाद इनकी गाड़ी के नीचे आ जाता है मार के तो वो चला गया पकड़े ये मौके बर गए ये अगर निकल जाते हैं वहाँ से तो ये सूचना दें कि साफ फला गाली से वहाँ पे एक दुरखटना हो गई है पुलिस पूचेगी कि पहले बताईए आप कौन बोल नहीं इनका नमबर ट्रेस हो जाएगा उसके बाद इनका नाम पता नोट करेगा कार वाला जब नहीं मिलेगा तो वो केस तो इनके नाम आ जाएगा पुलिस तो मुख़बा लिखना लिखना है तो सबसे बड़ी समस्या तो ये कर चालक के सामने आ रही है ना हमने इसके बिरोध में नहीं हो कि कानून आपना बनाए कानून बनाए लेकिन उनके लिए बनाए जो शराप पी के गाली चला रहे है जो दोसों की स्पीड में गाली चलाते किलोमेटर दो किलोमेटर 3 किलोमेटर के बाद में हमारा ड्राइवर हम कहीं जाके पुलिस के हवाले करते जाके गाणी को और 90 परसेंट हमारे चालक यहीं तो करते हैं फिर केस को बनाने की जरूत कह कानून को आप जबर्दस्ती ये थोपने की आवस्षिक्ता क्या है और मैं देख रहा हूँ कि पूरे पूरा इसको लगा दिया गया है इसको लेकर कहीं कोई मंतरी का बयान आ रहा है किने सुप्रीम कोट के वकील अपनी आप दे रहें ग्यान देने से मतलब सुधार नहीं होगा अगर स अमेरिका आप जाते हैं मैंने माननी मंतरी जी अमेरिका गए वहां की सडके आप ने देखी लिकिन माइम आप देखिए जिस लेन में कार चलाने के लिए चोड़ी जाती है यहां तो पैदल के लिए जो बनाये गया उसमें भी लोग बाइक और कार घुसर देते हैं अगर ज देख वहें कि उसके खाते से पैसा कड़ जाएगा दस जार उबईजार का जुरवाना हो जाएगा अपने आप बंद हो जाएगा सब कुछ जब लोग लें तोले के नहीं लालबती नहीं क्रास करेंगे तो कज़ें दुरगटना हो जाएंगी उसी में कार चला रहे हैं उसी कि हम मजदूर हैं यह जितने भी चालक हैं हमारी कोई बहुत बड़ी वह मांग नहीं डिमांड नहीं सरकार थे लेकिन सरकार अगर जबरन हमें फसाने का काम करेगी जबरदस्ती हमारे उपर कोई कानुन धोपने का काम करेगी मैं प्रधान मंत्री आपके चैनल के माद्दम हम से अदर्णी प्रधान मंतरी जी से अदर्णी ग्रह मंत्री जी से मेरी यह पीले सभी चालकों की तरफ से कि इन गरीब चालकों का ध्यान रखा जाए हम जान बूज के कोई दुरघटना नहीं करते हैं दुरघटना के लिए आप स्ट्रक्चर तैयार करें वैसी सड़के तैयार करें आप यह कहें कि यहां बाइक वाला नहीं चलेगा हाई वी ट्रैफिक चलेगा उसके बाजूत भी अगर अब से दुरघटना होती है तो जब कोई पैदल वाला हमारे सामने आएगा है नहीं तो दुरघंटा का मतलब क्या हुआ तो पहले आप इस्टेक्चर को तैयार करिए ना तो इस कानून में बतलाव करें और अगर करना है यह हिट एंडरन कानून उनके उपर लागू होता है जो रात में फुटपात पे गाल उनके उपर लागू करिया यह सर आप जो देश की अर्तविवस्ता में अपना पूरा युगदान दे रहे हैं जो प्रदेश की जंता को एक दूसरे इस्टान दे पहुचाने का काम देश के लोगों को कर रहे हैं जंता की सेवा करने उनके उपर हिट एंडरन कानून करके कोई प्रावधान में बदलाओ जैसे भी दस साल की सजा है और साथ लाग रुपए का जुर्माना है उसमें कर कम करें सरकार तो क्या करें किस हिसाब से करें करने का धारा 304 एक थी इन्होंने जो इंडियन पीनल कोड था उसमें बदलाओ कर दिया उसे नियाज संगिता का नाम दे दिया हम उसके लिए उसके पच्छ भी पच्छ में नहीं है ना हमारा कोई चालक उसके विसरकार जो अच्छा काम करें हमें कोई दिक्कत नहीं उसमें लेकिन कम से कम ये तो ध्यान रख्ये कि आप जबरदस्ति किसी को ठोपने का प्रयास कर रहे हैं कहां से 7 लाग रुपिया एक डाइवर देगा आप बताईए इस डाइवर के पास 7 लाग रुपिया इसकी हालत देख रहे हैं ये बस चला कि 12 अजा रुपिया कमा रहे हम लो च्छे लागू करेंगे और यह पब्लिक दौडाती है यह भाग मचाओं में भागे का तो जरूरी और अगर हम सूचना पुलिस को मैं दे रहे हैं तो आपको सूचना दे दी तो आप कहेंगे फला नंबर से आया था इसका पता नोट करो पता है हमारा पता सवागया उसके पा आप यह कानूल लागू होना चाहिए उनने बदलाव करें सरकार के पास इस्ट्रक्चर है उनकी पुलिस है उनके तमाम विरोक्रेसी है लोगों को वह उनको सक्री करें ना उनके पास मशीन है शराप पिने वालों को गाली चलाने पर अंकुस लगाए और हमारे यहां तो अ हमारे पास में मशीने हैं जो चेकिंग स्कॉट हमारे रास्ते में वरात्र में दिन में भी बराबर चेक करते हैं अगर कोई शरापी के हमारा चालक गाड़ी चलाते पाया तो उसके खिलाब कठोर कारवाई की जाती है उत्तर परदेश में कुल कितने चालक हैं हमारे यहां सबकित वहर्द है करीब 20-2500 के पॉताबकिर TI कारे यहां विद्फाफ 15huhल यहां जर्फ पास की सेवा के लिए में बने वुए दो सरकार इनके लिए को पर नीमित कर सातल अब कर्मचारी को जब 40-50,000 बेतन मिलेगा उसे छमता हो जाएगी चालक पर चालक को तो वो जुर्माना भी भुगतने के आतिन होगा सरकार राज कर्मचारी घोसित करते इनको सबको कि राज कर्मचारी है जो कुछ होगा इस्टक्चर खड़ा करते तो यह अपना अगर किसी को ब नेता दे रहे हैं या आधनी मंत्री दे रहे हैं या सुप्रीम कोट के वकील में लगातार चैनल के माध्धम से देख रहा हूं लगातार इस कानून को लेकर समझाने का प्रयास कर रहे हैं वो एक बार समझाएं अगर उनके बच्चे से एक्सिडेंट हो जाता है यह तो समस सब्सक्राइब करने के लिए तब समझ में आएगा इसका मजा क्या होता है कानून सब्सक्राइब करने के लिए तो रजनीश मिश्रा थे हमाई साथ इस समय उत्तर परदेश रोडवे करमशारी संग के जो प्रवक्ता है कि किस तरह से कानून में बदला होना चाहिए कहा है कि वह इसके विरोध निमें नहीं है लेकिन लागू किस पर करना चाहिए यह उन्हों बदलाओ जरूर करना चाहिए तब तक यह लों हटेंगे नहीं तो ऐसी और दिल्चस्प जानकार की जुड़े मेरे साथ मैं लखनो से अंजली सिंग राजपूत न्यूस 18